हलो नमस्कार दोस्तों क्या जब आप पूचा कर रहे होते हैं तो आपकी दीपक में फूल बनता है अगर आपकी दीपक में फूल बनता है जो आपकी दीपक में फूल बनता है जो आपकी दीपक में फूल बनता है दीपक में फूल बनने का मतलब है कि आपकी पूचा आपके इश्ट देव तक पहुंच रही है इसका आथ होता है कि आपके ऊपर इश्ट देव की कृपादिष्टी है वे किसी न किसी रूप में प्रदश या प्रदश रूप में आपके साथ हैं आपके इश्ट देव जिनको भी आप मानते हैं आपके कार्यों में आपकी साहता कर रहे उनकी किपास से आपकी सभी कार बने लगेंगी इसलिए दिपक में फुल बनता है क्योंकि हिन्दू धर्म सास्तरों में पूजा कि समएं दीपक चलाने को जरूरी वताये गया है बिना दीपक कि आपकी पूजा को अधूरा मारा जाता है कई बार ऐसा होता है कि दीपक में फूल बन जाते हैं पूचा के वक्त में दीपक में फूल बनने का मतलब कुछ खास होता है दीपक में फूल बनना एक सुप संगेत होता है अगर आपके दीपक में फूल बनता है तो क्या करें ये आपके दीपक की लौ में भी फूल बनता है, तो आपको अपने इस्ट देव की पोजा में और ध्यान लगाना चाहिए, आपको धर्म और पोने का कम जादा खाना चाहिए, ये नहीं करना है तो सुरू कर देना चाहिए, हर रोज गाई को चारा भोजन एत्यात खिलाना चा झाल झाल